जूट बोलना भी एक कला है जिसमें इंसान अपने बुने हुई जाल में फस्ता भी खुद है और उलच्ता भी खुद है ताकत आवाज में नहीं अपने बिचारों में रखो क्योंकि फसल बारिश से होती है बाढ़ से नहीं किसी की मजबूरी पर मत हसिये कोई मजबूरियां खरीद कर नहीं लाता डरिये वक्त की मार से क्योंकि बुरा वक्त किसी को बता कर नहीं आता जो आप से जलते हैं उनसे घृड़ा कभी ना करें क्योंकि यही तो वह लोग हैं जो यह समझते हैं कि आप उनसे बहतर हैं किसी को देने के लिए दिल बढ़ा होना चाहिए, हैसियत नहीं कभी-कभी गुस्सा मुस्कुराहट से ज़्यादा खास होता है क्योंकि मुस्कुराहट तो सभी के लिए होती है लेकिन गुस्सा सिर्फ उसके लिए होता है जिनें हम कभी खोना नहीं चाहते हैं जिन्दगी में एक दूसरे के जैसा होना जरूरी नहीं है बल्कि एक दूसरे के लिए होना जरूरी है मा बाप ओ हस्ती है जिसके पसीने की एक बूद का कर्ज भी आउलाद नहीं चुका सकती जिन्दगी में सांती से जीने के लिए केवल दो ही तरीके हैं माफ कर दीजिये उन्हें जिन्हें आप भूल नहीं सकते भूल जाईए उन्हें जिन्हें आप माफ नहीं कर सकते हैं किसी से उमीद किये बिना उसका अच्छा करो क्योंकि किसी ने कहा है जो लोग फूल बेचते हैं, उनके हाथ में खुसबू अक्सर रह जाती है वक्त बीत जाए तो लोग भुला देते हैं बेवजा ही लोग अपनों को भी रुला देते हैं जो दिया रात भर रोसनी देती है सुबह होते ही लोग उसे भी बुझा देते हैं दुनिया की सबसे बहतरीन दिस्तव वही होता है जहां एक हलकी सी मुस्कुराहट और छोटी सी माफी से जिंदगी दोबारा पहले जैसी हो जाती है